आज की कहानी के शुरुआत करने से पहले मैं आपको इसको पूरासम परीश में बताना चाहूँआ क्योंकि यह कहानी नहीं एक यह लोगों की इच्छा है जो लोगों को बताएगी कि आपकी इच्छा बेट पूरी होगी तो आप क्या-क्या फिस करते हैं और आप उसमेंसे कितना सही करते कितना देट करते यह आप लोगों पर डिपांड करता है तो कहानी कुछ मेरे दिल के पेरिये हो है सो आज के कहानी का नाम है डेफनंट आज यू यू नौ सो आज की जब कहानी है डेफनंट यह आपको फुर्योइब को इल देग disclosure और आपके तिलों को जीत लेगी चीट दोस्तो आज़ी कहाले स्टार्ट करते हैं हमारे केरेक्टर से जिसका नाम है लाइट यागाम लाइट यागाम यह एक ब्रिल्येंट हाइज स्कूल स्टूडेंट है जो अपने आसपास की चीजों से तन आ चुका है जो इसके आसपास क पता है उसको नांता डैथमॉद उससे दीर दीर पता चलता है एक शुरू करते है यह सी हु सपक्र से स्टीस Лा संका तो तीर दीर दीर लोगों के नाम रिक्ना स्टार्ट करता ह। वो अपने वहाद पर किया लिए इंटरनेट से, कईसे भी एगर उसके किसी भी क्रिमिनल को नाम पता चलता, तो उसकी शकल देखता, मन में उसकी शकल सोचता उसका नाम लेखता, और वो खोड़ी ही देर में हार्ट अटेक से मर जाता, एक बार तो समय ऐसा भी आया है, कि उस अगर कोई इतनी बड़ी अक्टिविटी करेंगा, तो किसी ना किसी का उस चीज़ पर दिमाग जरूर जाएगा, और इस कहानी में में सेम हुआ, यही से इंटर्डिव्स होता है, नया करेक्टर जिसका नाम है एल, एक यह कमाल गा जीनिस डिटेक्टिव है, जिसकी लड़ाई हैं, जी यह अपना प्लिट जगादासुस है, तो जैसे ही अब उसको बड़ तो अपना लाइट यागा में है, यह अपने एक मिशिन पर, कि इसे बुराई को खतम करना है, अब बात यह है कि अब बुराई को खसम करते, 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 अब इस हदस तक आ इसका प्रिसिक ही कारदा क्योंकि जस्टिस चाहिए, पर अब यह जस्टिस को छोड़के जो इसके डिजायर उनके कट्रोल में फस चुका है, और यही सिकानी बिल्कुल एक बोड अलरी ले लेती है, क्योंकि लाइट जो है, अब वो उकने आपको गोड मानने लगा, और अब जस्टिस थी ना, यह कहते है, आइडियलिस्टिक परशूर्ट अब जस्टिस थी, वो ट्रांस्फोर्म हो चुकी है, एक लस्ट ओफ आवर, इसके मन में अब इससे सिरफ पावर से मतलब, अब इससे नहीं मतलब कि मैं अचाहर कर रहा हूं, बुरा कर रहा हूं, पर एक कहा है, पावर कम सेट अप प्राइस, जैसे ही नाइट अब अपनी हदों को भूल चुका है, अपनी हदों को पार कर चुका है, तो उसी में उसके दो के परिवास सब उससे दूर होते जा रहे है, जो भी उसके रास्ते में आता, उसे वो खतम करका चला जाता, उसे नहीं फर्क मैं एच्छे लाइब पढ़ रहा है, ब्रिलियंट हाई स्कुन कर शूडर्ट है, वो खुद को डार्कनेस में खड़ा देखता है, कि उसे नहीं समझा रहा है कि वो क्या करें, चा ना करें, उसे मतलब हैं सिर्फ वो पावर से, तो ये जो पहानी है ना, ये पहानी आपकी इस नहीं आपको बताएगी, आपकी जो योमन साइकिक है, वो किस तहले हैं से वर्क करती है पावर मिलने के बाद और पावर मिलने से पहले, ये जो आपके मोरालिटी है, पावर है, ये उन सभी पर कोशनेस खड़ा करती है, कि उनकी हदे क्या है, और जब आपकी लिमिदे हैं जैसे ही आप पूरी कहानिको सुनेंगे मैं जानता हुकि आपके बास नहीं होगा इसलिए हम आपके लिए लेकिए आएपिसोड के बारे में बिल्कुल कहानियां बताएंगे हमें नहीं चीह कि कोई लाको या हजार लोग कमेंट करें तब हम उसकी कहानी स्चूर करेंगे नहीं हाँ कोई एक भी आगर तीचे कमेंट कर दे कि आम we want this story and we want another story like any other like attack on titans any other so we will start right now thank you guys stay tuned for more updates